नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे कि मार्केट के लिए अब कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हैं और आज मार्केट ने कैसा ट्रेड किया है, इस चीज़ को भी हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि ये जो पर्टिकुलर एरिया है 18,100 से लेकर 18,050 का, ये एक सपोर्ट का एरिया है। यहाँ पे मार्केट कहीं पे भी सपोर्ट ले सकता है, तो आपको शॉर्ट तो करना नहीं है। यहाँ पे अगर कर सकते हो तो बाय कर लो। स्टॉप लॉस आपको मैंने क्लियरली 18,050 का दिया था कि 18,050 के नीचे जाता है तो फिर आप एग्जिट कर लीजिएगा, अदरवाइज़ अपनी पोजीशन में बने रहिएगा। तो यहाँ पे मार्केट ने शानदार रिकवरी दी। इवन अगर आप यहाँ कहीं पे बाय किया तो ये एक पुल बैक बहुत अच्छा था, इस पुल बैक में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिला। उसके बाद मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे साइडवेज गया और फिर इसने एंड ऑफ द डे जाके अपना डे हाई का टारगेट हिट कर दिया। डे हाई डे लो का कंसेप्ट मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, जिन लोगों ने नहीं देखा है तो लाइव स्ट्रीम जाके देख लीजिएगा। यहाँ पे मार्च के मंथ की वहाँ पे काफ़ी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन करी हैं कि डे हाई डे लो का कंसेप्ट किस तरीके से काम करता है। सेम चीज़ बैंक निफ्टी में था। बैंक निफ्टी में क्लियरली बोला था 43,500 से लेकर 43,600 आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। यहाँ पे इसने एक मूवमेंट किया, मूवमेंट करने के बाद आपको यहाँ से प्राइस एक्शन चेंज होता हुआ दिखाई दिया और एंड ऑफ द डे इसने भी अपना डे हाई का टारगेट हिट कर दिया था। तो देखा जाए तो करीब 400 पॉइंट का ये मूवमेंट मिला, काफ़ी अच्छा मूवमेंट था और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिला है। ठीक है, अब हमें समझना है कि मार्केट का ओवरऑल स्ट्रक्चर कैसा बन रहा है और आगे आने वाले दिनों में मार्केट क्या कर सकता है। तो उसके लिए सिंपल सा लॉजिक है। देखो, आपको थोड़ा सा पॉजिटिव ही सोचना है और पॉजिटिव साइड पे ही रहना है। क्यों रहना है? क्योंकि उसके रीज़न मैं आपको कंटिन्यूसली बता रहा हूँ कि ग्लोबल मार्केट में एक अच्छी खासी रैली बन रही है। यूरोपियन मार्केट ने लाइफ टाइम हाई हिट कर दिया है, तो धीरे धीरे आपको यूएस मार्केट भी ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। देखो, डैक्स आपका 16,300 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। मैक्स में जाता हूँ मैं, आपको देखने को मिलेगा, ये देखो लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। तो इसको देख के धीरे धीरे यूएस मार्केट भी ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो जैसा कि नैस्डैक आपको दिख रहा है, नैस्डैक में भी ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। ये देखो, ये इसका ब्रेकआउट लेवल है, इसको 5 इयर्स पे कर देता हूँ। तो ये इसका रेजिस्टेंस पॉइंट था, इसने इसको ब्रेकआउट दिया है और अब इसके पास जो नेक्स्ट टारगेट है वो सीधा सीधा 15,000 है। तो करीब करीब यहाँ से हम एक्सपेक्ट करें तो 1200 पॉइंट की रैली यहाँ पे नैस्डैक के अंदर बन सकती है, जो कि अराउंड 6-7% के फर्दर है। तो थोड़ा सा इस पे कह सकते हो आप फोकस रखो, हमारे मार्केट पे भी एक रैली बनती हुई दिखाई दे सकती है आपको, क्योंकि ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन काफ़ी अच्छी है। ठीक है, अब नैस्डैक चल रहा है तो आईटी स्टॉक्स भी चलना स्टार्ट हो जाएंगे, तो उन पे भी आप नज़र रख सकते हो। ठीक है, हमारे मार्केट के लिए अब जो सिचुएशन बनेगी उसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं ऑप्शन चेन डाटा। 18,200 की कॉल पे देखो सुबह काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ था, अराउंड 1 करोड़ 20 लाख का।
और end of the day closing के टाइम में 92 लाख का यहाँ पे रह गया है। अठारह दो सौ की पुट पे आप देख सकते हो 87 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अठारह तीन सौ के पुट पे करीब 34 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब क्या है, अठारह दो सौ पचास के ऊपर काफ़ी अच्छी शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल सकती है। इस चीज़ को आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं आपको वही एग्जैक्टली प्राइस एक्शन बताने की कोशिश करूँगा जो बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपने यहाँ से एक करेक्शन देखा, ठीक है, आपने ये करेक्शन देखा, उसके बाद ये एक पुल बैक था, पुल बैक में आपके पास फिर दोबारा से ये फॉल आया ऑलमोस्ट और फिर ये ऊपर का पुल बैक है। यहाँ पे क्या है, मैंने आपको क्लियरली बोला था कि ये पर्टिकुलर एरिया आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा, तो यहाँ पे आपको ये सपोर्ट मिला है ऑलमोस्ट और अब आपने ये ऊपर का मूव देना स्टार्ट कर दिया है। तो चांसेस ये बनेंगे ये इस तरीके से यहाँ पे ये इसको ब्रेकआउट दे सकता है और एक डब्लू पैटर्न का ब्रेकआउट यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे सकता है। अठारह तीन सौ के ऊपर आपको थोड़ा सा एग्रेसिव होकर बाय करना चाहिए क्योंकि यहाँ से ये एक कंटिन्यूसली मोमेंटम पे जा सकता है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। नेगेटिव हम तभी रहेंगे जब अठारह हज़ार पचास के नीचे निफ्टी जाएगा, एक चीज़ ये क्लियरली ध्यान में रखिएगा, अदरवाइज ये अठारह हज़ार सौ से अठारह हज़ार पचास का इंपॉर्टेंट एरिया सपोर्ट का जोन है, ठीक है। ऊपर अब आपको क्या चीज़ पे फोकस करना है वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। देखो सिंपल सी चीज़ है, अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर क्लोज दिए हो आप, तो अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर क्लोजिंग आई है तो ये अच्छी क्लोजिंग है। आज के हाई के ऊपर निकलेंगे तो हम यहाँ पे बाय करके काम करेंगे। टारगेट पहला हमारे पास है अठारह हज़ार दो सौ साठ का और दूसरा जो टारगेट है वो है हमारे पास सीधा सीधा अठारह हज़ार तीन सौ का, और तीन सौ के ऊपर फिर आपके पास एक नया स्विंग हाई का टारगेट बनेगा जो कि काफ़ी अच्छा टारगेट हमारे लिए निकलेगा। यानी यहाँ पे मार्केट थोड़ा स्लो जाएगा और फिर यहाँ से एक मोमेंटम पकड़ने की कोशिश करेगा, यानी यहाँ से ये स्लो जाएगा और फिर यहाँ से एक मोमेंटम पकड़ने की कोशिश करेगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी जाहिर सी बात है ऑलमोस्ट देखा जाए तो नियर टू चवालीस हज़ार ट्रेड कर रहा है, तो चांसेस बहुत अच्छे बन सकते हैं इसमें कि अब ये ब्रेकआउट दे सकता है। क्यों? क्योंकि दो तीन दिन का करेक्शन यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है। अगर आप इस टॉप से इसको मिलाओगे, ठीक है, तो अराउंड ये एक नियर टू ब्रेकआउट सिचुएशन बन रही है, ठीक है। तो सिंपल ही चीज़ है, चवालीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर हम इसको बाय करेंगे। अगर ये चौवालीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर हमारा यहाँ पे क्लियरली बाय बनता है, इसके ऊपर बाय करे होगा तो सीधा सीधा टारगेट आपका क्या बनेगा, चौवालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। इसके ऊपर हमारा बाय होना चाहिए चवालीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर। इवन इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ये सस्टेन करना स्टार्ट करता है या फिर चवालीस हज़ार अस्सी के ऊपर भी निकलता है तो अभी हम यहाँ पे बाय करके काम करेंगे। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो बैंक निफ्टी के लिए हमारे पास ये व्यू है यहाँ पे, और सेल हम तभी करेंगे जब ये फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा, पॉजिटिव मोमेंटम है, क्लोजिंग ऊपर आई है यहाँ पे, तो चांसेस बन सकते हैं कि ये अब मंडे या ट्यूसडे आपको एक ब्रेकआउट दे सकता है। अगर मंडे भी इसने इसी लेवल पे कामकाज किया चवालीस हज़ार के आसपास, तो फिर आपको डेफिनेटली नियर टू एक्सपायरी पे यानी वेनसडे के ट्रेडिंग सेशन में या फिर ट्यूसडे के ट्रेडिंग सेशन में एक ब्रेकआउट आपको देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल सिचुएशन जो दिख रही है ग्लोबल मार्केट की और हमारे मार्केट की, वो एक्सट्रीमली पॉजिटिव है। तो यहाँ पे कुछ हमें ज़्यादा सोचना नहीं है नेगेटिव साइड के लिए। जो भी प्राइस एक्शन पॉजिटिव साइड का बनता है उसमें ज़रूर आपको ट्रेड करना है, भले आप सेल करो ना करो कोई दिक्कत नहीं है, या बाय करो ना करो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर पॉजिटिव प्राइस एक्शन बन रहा है और लेवल टूट रहे हैं तो आपको डेफिनेटली बाय करना चाहिए, ठीक है। जब भी मार्केट हायर हाई पे हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन बनाए इंट्राडे में, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको बाय करके चलना चाहिए। और टारगेट मैंने आपको बता दिया है 18,450 का टारगेट तो बिल्कुल क्लियरली ओपन है और उसके ऊपर निकले तो सीधा सीधा 18,700 का टारगेट हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। और बैंक निफ्टी में जो सिचुएशन है वो आपको क्लियरली मैं बता रहा हूँ कि चवालीस हज़ार के पाँच सौ तक की यहाँ पे रैली हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि अगर आप बैंक निफ्टी देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि पुट साइड पे आपको चवालीस हज़ार के पुट पे आपको छब्बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। और अगर नेक्स्ट मंथ में लगाता हूँ यहाँ पे जून ट्वेंटी नाइन, मई, सॉरी निफ्टी का देखना था, हाँ निफ्टी का देखना था। निफ्टी में आप देखोगे, देखो जो आपका 25 मई का कॉन्ट्रैक्ट है 18,500 की पुट आप देख रहे हो, यहाँ पे देखो 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, 18,400 की पे 12 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। तो ये एक इंडिकेशन दे रहा है कि कहीं ना कहीं जो स्मार्ट लोग हैं वो पहले से ही deep in the money option sell कर रहे हैं, ठीक है ना। हालांकि ये रेजिस्टेंस है, लेकिन ये deep in the money option sell करने का फ़ायदा क्या है, क्योंकि दो सौ अस्सी रुपये का प्रीमियम चल रहा है। Let us suppose आपको इसको सेल करता है, राउंड फिगर पे 300 मान लेते हैं, तो यहाँ पे 18,200 से 18,500 की अगर जर्नी जाएगी तो ये प्रीमियम बहुत तेज़ी से डिके होता हुआ दिखाई देगा। फिलहाल आपका इन द मनी है, बट ये आउट ऑफ द मनी भी हो सकता है। इसलिए कुछ स्मार्ट लोग यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट आपको ये दिख रहा है कि करीब करीब 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, अठारह चार सौ की पे भी करीब 12 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। तो एक्टिवली ट्रेड हो रही है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, तो इन पे आप ज़रूर नज़र रखिएगा। अठारह तीन सौ के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर और बैंक निफ्टी के अंदर चवालीस हज़ार दो सौ के ऊपर। नॉर्मली ये ब्रेकआउट अक्सर जो आ जाते हैं वो आपके एक्सपायरी के दिन आ जाते हैं या फिर वेडनेसडे के ट्रेडिंग सेशन में आ जाते हैं, तो इन पे आप नज़र रख सकते हो। ये दो ट्रेडिंग सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, पॉजिटिव है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। डाउ फ्यूचर 71 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है, नैस्डैक फ्यूचर 24 पॉइंट ऊपर, यूरोपियन मार्केट में आपको दिख रहा है, सारे मार्केट आपको हरे निशान में ही दिख रहे हैं, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।